राजधानी भोपाल का रुख कर लेते हैं, जहां से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। कांग्रेस के प्रदर्शन पर जीतू पटवारी का एक बयान सामने आया है, जहां सीनियर अफसरों के खिलाफ क्यों एक्शन नहीं लिया जा रहा, ये जीतू पटवारी ने सवाल खड़े करते हुए पूछा। NTA प्रमुख सचिव प्रदीप जोशी पर कार्रवाई हो, ये उन्होंने कहा। इसके पहले MP-PSC के भी प्रमुख रहे प्रदीप जोशी, व्यापम में भी पदाधिकारी भी रहे। वे जहां जहां रहे वहां वहां पर घपले हुए हैं। ये समय बीजेपी के खिलाफ खड़े होने का है, नहीं तो युवाओं का भविष्य सुरक्षित नहीं बचेगा। तो देखिए, जिस प्रकार से जो पेपर लीक हो रहे हैं या फिर MP-PSC की घोटाले की बात कर ली जाए, तो इसी को लेकर अब जीतू पटवारी, जो कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनका एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि एक्शन लिया जाना चाहिए। और प्रदीप जोशी, जो कि व्यापम में भी पदाधिकारी थे, MP-PSC में भी इनका नाम सामने आया था, इन पर अब तक कोई एक्शन क्यों नहीं लिया जा रहा है।
नरेंद्र मोदी जी, प्रदीप जोशी जो जहां रहे वहां घपले और घोटाले हुए हैं, उनको जांच देते हैं, पर प्रदीप जोशी जो नेट के चेयरमैन है उन पे जांच नहीं करते। Congress party, Madhya Pradesh Congress committee मांग करती है, और ये जहां जाते हैं वहां व्यापम जैसा कांड क्यों होता है? क्या कारण है कि Madhya Pradesh की ये सरकार ये कहती है कि हम न्याय करना चाहते हैं, और बीजेपी के वो वोटर जिनके बच्चों के साथ अन्याय होता है, कि इस देश के बच्चों के भविष्य के साथ भारतीय जनता पार्टी, नरेंद्र मोदी और बीजेपी खिलवाड़ कर रहे हैं।